Hi guys, welcome back VVki Fitness. तो दोस्तों, क्या आपका भी दौड़ते टाइम पेट में दर्द होता है? क्या आपको भी दौड़ते टाइम सांस लेने में प्रॉब्लम आती है? ये होता क्यों है? क्योंकि जब हम लोग दौड़ने जाते हैं तो हमारे पेट में दर्द इतनी ज़ोर उठने लगता है, जिसके कारण हमें अपनी रेस को वहीं रोक देना पड़ता है, क्योंकि दर्द इतनी ज़ोर से होता है, हमें एक कदम भी आगे बढ़ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। अच्छा, तो ये दर्द होता किस वजह से है, तो इस बारे में आपको कुछ बताना चाहता हूँ। सबसे पहले प्रॉब्लम, जब भी हम रनिंग स्टार्ट करते हैं तो हम लोग बहुत ही तेज़ स्पीड से रनिंग स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि हमारे जब हम तेज़ करते हैं तो हमारे सांस लेने में प्रॉब्लम आ जाती है और हमारे लंग्स फूलने लगते हैं, जिसके कारण हमारे पेट में दर्द होने लगता है। सेकंड प्रॉब्लम, जब भी हम रनिंग करते हैं तो हम लोग सांस सही से नहीं ले पाते हैं, क्योंकि हम लोग ऑक्सीजन जितनी अंदर लेते हैं उतनी कार्बन डाइऑक्साइड बाहर नहीं छोड़ पाते हैं, जिसके कारण हमारे लंग्स फूलने लगते हैं और हमारे पेट में खिंचाव आने लगता है और ब्लड का सर्कुलेशन भी पेट की तरफ कम होने लगता है। इस वजह से भी हमारे पेट में दर्द होने लगता है। थर्ड प्रॉब्लम, जब भी आप रनिंग करने जाएं तो उससे दो या तीन घंटे पहले कोई ऐसा हैवी ब्रेकफास्ट ना करें जो कि आपका डाइजेस्ट ना हो पाए और running karte टाइम आपके पेट में दर्द होने लगे। तो ये थी आपकी प्रॉब्लम। अच्छा, इन चीज़ों से बचना कैसे है जो कि आपके पेट में दर्द ना हो? तो सबसे पहली टिप्स, जब भी आप रनिंग स्टार्ट करें तो नॉर्मल स्पीड से स्टार्ट करें। इससे आपका स्टेमिना भी इंक्रीज होगा और पेट में दर्द होना भी बहुत ही कम होगा। सेकंड टिप्स, आप जब भी रनिंग स्टार्ट करें तो एक नॉर्मल सांस लें। जितनी आप सांस बाहर के लिए लेंगे उतनी ही अंदर के लिए लें, क्योंकि इससे हमारा बॉडी का बैलेंसिंग भी बना रहेगा और हमें साइड पेट में दर्द होने की संभावनाएं भी कम होंगी। थर्ड टिप्स, आप जब भी रनिंग करने जाएं तो हैवी ब्रेकफास्ट ना करें, क्योंकि हैवी ब्रेकफास्ट करने से क्या होता है, हमारे बॉडी में उतना डाइजेस्ट नहीं हो पाता और running karte टाइम हमारे पेट में दर्द होने लगता है। तो आप लाइट ब्रेकफास्ट दो या तीन घंटे पहले लाइट ब्रेकफास्ट करें, जो कि हमारे running karte टाइम बॉडी में अच्छे से डाइजेस्ट भी हो जाए और running karte टाइम हमें थोड़ी सी एनर्जी मिल जाए। तो ठीक, ये तो हो गई हमारी कि हमें इनसे बचना कैसे। अच्छा, अब हम जब रनिंग करने जाते हैं, हम रेस लगा रहे हैं, उस टाइम अगर हमारे पेट में दर्द होने लगे तब हमें क्या करना चाहिए? तो मेरे पास उसके लिए भी आपके कुछ इलाज है, मैं वो भी आपको बताऊंगा।
कुछ टिप्स हैं जो आप उन्हें करके आप अपना दर्द बंद कर सकते हैं। पहली टिप्स, जब भी आप रनिंग करते टाइम आपके पेट में दर्द होने लगे तो आप उस टाइम अपने पेट जहाँ जिस तरफ दर्द हो रहा हो उस साइड को ऐसे करके 10 से 15 सेकंड तक दबा के रोक लेना है। जब आप ऐसे करके छोड़ेंगे तो आपका ब्लड का सर्कुलेशन उस ओर ज़्यादा जाएगा, जिससे पेट में दर्द होने की संभावनाएं बहुत कम हो जाएंगी। सेकंड टिप्स, आप जब भी रनिंग करें तो पेट में दर्द हो आप अपने हाथों को ऊपर करके इस, इस तरह से भी चल सकते हैं। थर्ड टिप्स, जब भी आपके पेट में दर्द हो तो आप थोड़ी सी स्ट्रेचिंग भी कर सकते हैं। आप चल के भी स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, जिससे आपका पेट में दर्द नहीं होगा, क्योंकि इन सब चीज़ों से हमारे पेट का दर्द बहुत ही कम हो जाता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी कुछ टिप्स जो कि आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि फिटनेस से रिलेटेड वीडियो आपको यूं ही मिलती रहे। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगली वीडियो किस टॉपिक बनाए बताइए।